GARIYABAND पुलिस अधीक्षक जे आर ठाकुर ने कहा है कि जिले में पुलिस माओवादियों से निपटने के लिए NAXAL VIRODHI ABHIYAN TEJ किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पुलिस ने इलाके में सर्चिंग तेज कर दी है। उन्होंने बीती रात अमलीपदर थाना क्षेत्र के पीपलखुटा गांव के पास नक्सलियों द्वारा ठेकेदार की जेसीबी तथा अन्य चार मशीनों को जलाए जाने के मामले को गंभीरता से लेने की बात कही। पुलिस अधीक्षक ने क्षेत्र में नक्सल अभियान तेज करने के संकेत भी दिए। बताया कि इलाके की घेराबंदी का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ये इलाका छत्तीसगढ़ और ओडिशा सीमा पर है और इसी का फायदा उठाकर नक्सलियों ने घटना को अंजाम दिया और फिर ओडिशा भाग गए।
तो पुलिस घटनास्थल के लिए हमारी पार्टी गई है और इसके बाद जो भी है जैसा सूचना मिलते जाएगा नक्सल ऑपरेशन हम इसमें निश्चित रूप से चलाएँगे। और अभी चूँकि आज की घटना एक अचानक घटना हो गई।
गौरतलब है कि GARIYABAND जिले में बीती रात नहर तथा टैंक निर्माण का काम कर रहे ठेकेदार की मशीनों को नक्सलियों द्वारा जलाए जाने की घटना सामने आई। ये घटना अमलीपदर थाना क्षेत्र की है।